Hey guys, what's up, good morning everyone. तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav science academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of twelfth of October 2020। तो आज है तारीख 12 अक्टूबर 2020 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. Discussion start करने से पहले अगर आपको लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और ये The Hindu न्यूज़पेपर चाहिए तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav I A S academy. As you can see आप लोगों को चैनल मिल जाएगा। नहीं मिलता है चैनल कोई बात नहीं, इस चैनल का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, इस लिंक को क्लिक करो और जाकर ये चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली The Hindu न्यूज़पेपर मिल जाता है, आप डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पर Daily Current Affairs मिल जाते हैं जो कि हमारे The Hindu न्यूज़पेपर के ऊपर बेस्ड होते हैं। ओके, तो आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आप लोग कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर सको। तो स्टार्ट करते हैं डिस्कशन और आते हैं सबसे पहले पेज नंबर वन के ऊपर। पेज नंबर वन पे अपना ये वाला आर्टिकल क्या बोलता है कि जो कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग है उसके लिए अभी तक कौन सा टेस्ट था हमारा, R T P C R, reverse transcription polymerase chain reaction, ये वाला टेस्टिंग होती थी। लेकिन अब एक नई टेस्टिंग आने वाली है जिसका नाम है paper strip virus test. Okay, एक पेपर स्ट्रिप होता है, ठीक है, उसके थ्रू वायरस का टेस्ट करा जाएगा कि हाँ बॉडी में ये वायरस प्रेजेंट है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो पिक्चर आप लोगों को दिख रही है इसके अंदर डिटेल में ये पूरा प्रोसेस समझाया हुआ है। अब ये जो नया टेस्ट है कोविड नाइन्टीन का, इसको फेल्यूडा कह सकते हो आप, फेल्यूडा कह रहे हैं ये लोग। उसके बाद ये डेवलप करा गया Delhi based C S I R institute of genomics के द्वारा। ओके, यहाँ पर दिल्ली के द्वारा जो है इसको करा गया है लॉन्च वगैरह। अब जो ये पेपर स्ट्रिप टेस्ट है ये अप्रूव करा गया है फॉर अ कमर्शियल लॉन्च, क्योंकि यहाँ पर ये टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा सस्ता होने वाला है। अभी तक टेस्ट बहुत ज़्यादा महंगा होता था, R T P C R test भी बहुत ज़्यादा कॉस्टली एक्सपेंसिव है, लेकिन ये जो पेपर स्ट्रिप टेस्ट है जो कोविड के लिए होगा ये काफ़ी सस्ता है। ओके, तो यहाँ पे हर कोई इसे करा भी सकता है। ये कॉस्ट इसकी देखोगे तो 500 से 600 रुपये के लगभग यहाँ पर लगेगा और इसकी टेस्टिंग आपकी जो आपके बॉडी की टेस्टिंग हो जाएगी कि हाँ आपके बॉडी में ये वायरस प्रेजेंट है या नहीं। एक्यूरेसी की बात करें यानी कि इसका जो रिजल्ट है वो अच्छा आता है या बुरा आता है, या फिर रिजल्ट आप कह लो हंड्रेड परसेंट श्योर आता है, तो जी हाँ इसका जो रिजल्ट है वो टेस्ट करा गया है 2000 लोगों के ऊपर, यहाँ पे पेशेंट्स के ऊपर इसकी टेस्टिंग हो चुकी है। तो उसमें से आप ये लगा लो कि काफ़ी हद तक लोगों को असर पहुंचा है, बहुत अच्छा यहाँ पे एक्यूरेसी रेट इसका दिखाई दिया है। ओके, यानी कि हंड्रेड परसेंट में से नाइन्टी एट परसेंट तक इसका रिजल्ट है, यानी कि सौ लोगों में से नाइन्टी एट जो है, नाइन्टी एट परसेंट को यहाँ पे ठीक कर चुका है ये टेस्ट। ओके, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पे टाइप ऑफ सैंपल की बात करें, इधर सलाइवा और ब्लड। देखो यहाँ पे सलाइवा भी लग सकता है आपका टेस्टिंग के लिए, या फिर ब्लड की भी ज़रूरत पड़ सकती है, दोनों के थ्रू टेस्टिंग हो सकती है। लेकिन जो सलाइवा है वो यहाँ पर बोला जा रहा है प्रेफर करा जाएगा टेस्टिंग के लिए, सलाइवा बेस्ट रहेगा टेस्टिंग के लिए, ठीक है। एक हमारा सलाइवा टेस्ट भी आया था, आपको पता होगा, है ना।
तो उसके बाद यहाँ पर अगर हम टाइम देखें कि अगर आपको मतलब कि आपका जो सैंपल ले लिया, सलाइवा का या ब्लड का सैंपल ले लिया, टेस्टिंग हो चुकी, तो कितनी देर में आपका रिजल्ट आ जाएगा? 45 मिनट्स में आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि हाँ आपकी बॉडी में वायरस प्रेजेंट है या नहीं है। ओके, जो R T P C R test था हमारा वो डेढ़ घंटा लेता था। R T P C R test डेढ़ घंटा लेता था। रैपिड एंटीजन जो है ये थर्टी टू फोर्टी मिनट्स लगते थे इसके अंदर, ठीक है। और ट्रूनाट टेस्ट जो है इसके अंदर यहाँ पे साठ मिनट लगते थे। तो ऑब्वियसली यहाँ पे आप देखोगे सबसे कम टाइम लग रहा है हमारा इस पेपर टेस्ट में। ओके, इस सबसे कम टाइम लग रहा है, सबसे कम पैसे लग रहे हैं, रिजल्ट भी अच्छा है, तो ऑब्वियस ही बात है काफ़ी अच्छा होने वाला है इसको लेकर। ओके, तो R T P C R test के बारे में मैंने आपको काफ़ी बार डिटेल में पढ़ा रखा है। कौन सा होता है ये reverse transcription polymerase chain reaction. इसमें बेसिकली होता क्या है कि कोई पर्सनल होता, कोई पर्सन होता है, पर्सन की नोज़ में से स्वैब, उसका स्वैब कलेक्ट करा जाता है, लिक्विड लिया जाता है, फिर उसके बाद उसमें से, उस लिक्विड में से मॉलिक्यूल्स को अलग कर दिया जाता है। मॉलिक्यूल्स को उस लिक्विड में से मॉलिक्यूल्स को अलग और आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड को अलग कर दिया जाता है। फिर आरएनए को क्या करा जाता है, इसको कन्वर्ट कर दिया जाता है डीएनए में। ओके, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड में। इसी वजह से तो कहते हैं हम लोग रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, यानी कि रिवर्स में चले जाते हैं, आरएनए को कन्वर्ट करते हैं डीएनए में, फिर डीएनए की टेस्टिंग वगैरह होती है, जिसके बाद आप लोगों को पता चलता है यहाँ पे आपका कौन सा रिजल्ट आया है। ओके, तो इस तरीके की टेस्टिंग होती है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि ये जो हमारा पेपर स्ट्रिप टेस्ट है, ये जैसे प्रेगनेंसी टेस्ट होता है उसी की तरह बिल्कुल सिमिलर है, ठीक है। कलर कोड, यहाँ पे कलर कोड के थ्रू पता चल जाता है कि हाँ टेस्ट में आप पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो। जो ये पेपर स्ट्रिप टेस्ट है ये जनरेट करता है दो लाइन। अगर आप पॉजिटिव होगा आपके, यानी कि आपकी बॉडी में अगर वायरस प्रेजेंट होगा, तो अगर आपका रिजल्ट जो है पॉजिटिव होगा तो क्या होगा, आपके जो पेपर स्ट्रिप में दो लाइन बनकर आएंगी, ठीक है, दो लाइन आएंगी। अगर नेगेटिव होगा तो एक ही लाइन आएगी। तो इस जैसे कि यहाँ पे प्रेगनेंसी टेस्ट हुआ करता है उसी तरीके से काफ़ी ज़्यादा उसके सिमिलर है, ठीक है, ये कहा जा रहा है। तो इस तरीके से हमने ये नया आर्टिकल था, इस वजह से हमने इसको डिटेल में देखा पेपर स्ट्रिप वायरस टेस्ट के बारे में। ओके, ये टेस्ट आने वाला है जल्द ही। अब यहाँ पर ये जो पिक्चर है मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर कर रखी है, आप लोग जाकर टेलीग्राम से उस पिक्चर को देख सकते हैं, ठीक है। और वहाँ पर मैंने एक पिक्चर, एक उसके साथ एक और पिक्चर शेयर करी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी एक सेकंड आप लोगों को दिखा देता हूँ हाथों हाथ। ये पिक्चर मैंने आपको यहाँ पे शेयर करी दी है और उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से ये स्ट्रिप टेस्टिंग वगैरह होती है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट छोटा सा आर्टिकल ये दिखेगा, सीबीआई ने जो हथरस केस हुआ था, आपको पता है हथरस में अभी यहाँ पर क्या हुआ, 19 ईयर ओल्ड गर्ल का रेप कर दिया गया था। तो उसके रिगार्डिंग काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली, काफ़ी सारे सबूत जो हैं वो दबाए गए। उसके बाद सीबीआई ने रिमूव कर दिया है हथरस की जो एफआईआर जांच करी गई थी, एस आर एफआईआर जो रजिस्टर करी गई थी, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, ठीक है, जब रजिस्टर करी गई थी वेबसाइट से, वेबसाइट के ऊपर डाल दी गई थी ये, तो जो सीबीआई ने उस एफआईआर को हटा दिया है, रिमूव कर दिया है अपनी वेबसाइट से, ये बातें बोली जा रही हैं।
अब यहाँ पे सीबीआई क्या है आप लोगों को पता ही होगा, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। क्या काम है इसका? ऐसे ही जो क्राइम होते हैं, ये ऐसे ही जो क्राइम केसेस आते हैं उनको इन्वेस्टिगेट करना, उनकी जांच पड़ताल करने का काम किसका होता है? सीबीआई का होता है। अभी करंट में सीबीआई के डायरेक्टर कौन है आप लोगों को पता हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, आपके लिए क्वेश्चन है सीबीआई का, who is the current director of CBI. तो सीबीआई का डायरेक्टर कौन है सभी लोग नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताएंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है एक छोटा सा आर्टिकल ये दिखेगा, इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी यहाँ पर एक थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। क्या है यहाँ पर बेसिकली जो कश्मीर में टूरिज्म है वो छोटे-छोटे स्टेप्स की तरफ बढ़ रहा है, छोटे-छोटे स्टेप्स लेकर बढ़ रहा है कि वहाँ पर टूरिज्म नॉर्मल हो जाए। क्योंकि अभी आपको पता है कश्मीर में कितनी बुरी हालत चली लास्ट ईयर से ही आप सोच लो, जब सी ए ए आया, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, उसके बाद आज के इस साल क्या हो गया, कोविड नाइन्टीन आ गया, अब क्या हो गया, पूरी तरह से कमर टूट चुकी है उस एरिया की। तो वहाँ पे जो टूरिज्म है कैसे जाएगा पर्सन, जब यहाँ पे सी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू यहाँ पे इतना ज़्यादा बवाल वहाँ पे देखने को मिला तो कोई नहीं गया। फिर उसके बाद कोविड नाइन्टीन आया, पेंडेमिक आया, लॉकडाउन लगा, उसके बाद कोई नहीं जा रहा, ठीक है। तो जो टूरिज्म है ऑब्वियस सी बात है वो डाउन पहुँच जाएगा। तो अब धीरे धीरे जो है वो टूरिज्म अपने नॉर्मल की तरफ, अ, नॉर्मल हो रहा है, तो उसी के ऊपर ये आर्टिकल है। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर टू के ऊपर आते हैं। पेज नंबर टू पे हम, हमारे लिए कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद हम लोग page number two three four education plus आता है। आ, ये जो एडिटोरियल्स है हम लोग सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे, जैसा कि हम लोग डेली करते हैं। ओके, एडिटोरियल्स काफ़ी अच्छे एडिटोरियल्स हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। पेंडेमिक से रिलेटेड दो एडिटोरियल हैं, आपको पेंडेमिक से रिलेटेड मैं बातें बताऊंगा कुछ बहुत अच्छी तरीके से, जो कि एक्सपेक्टेड चीज़ है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है आपकी बार मेंस के लिए। ओके, अगली बार के प्रीलिम्स के लिए भी, तो टू, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकती है, वो हम बाद में बात करेंगे। ठीक है, सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर एक आर्टिकल ये दिखेगा। इस आर्टिकल में ये बात करी जा रही है जो कर्नाटका है उसको रेड अलर्ट दे दिया गया है। रेड अलर्ट यानी कि फिर उसके जहाँ पे बारिश हुई है, बारिश के बाद वहाँ की सिचुएशन बहुत ज़्यादा बुरी है, सड़क वड़क सब टूटी फूटी पड़ी है, कि जो कि यहाँ पर, अ, इतनी भारी भरकम बारिश ने ये सब, ये सब काम करा है और जो है बुरी हालत वहाँ की हो चुकी है, ठीक है, उस एरिया की। तो वहाँ पर रेड अलर्ट दे दिया गया है। और येलो अलर्ट कहाँ पे देते हैं? येलो अलर्ट जहाँ पे हैवी रेनफॉल होने की चांसेस होते हैं, ठीक है, जहाँ पे काफ़ी भारी भरकम बारिश होने की चांसेस होते हैं, वहाँ पे कौन सा देते हैं अलर्ट? Yellow alert. उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला आर्टिकल जिसके ऊपर आज हमने थंबनेल भी बनाया है, आपको पिक्चर में दिखा होगा, हमने बीच की फ़ोटो लगा रखी है इस, अ, थंबनेल के अंदर। तो यहाँ पे क्या बात है कि blue flag, blue flag tag या फिर आप कह सकते हो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया हुआ है। किसको दिया? एक पदुबिद्री बीच को। पदुबिद्री बीच को यहाँ पर एक ब्लू फ्लैग टैग मिल चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर कहाँ पर है पदुबिद्री बीच? उडुपी के पास में है, इसको ब्लू फ्लैग टैग मिला। तो अब यहाँ पर अगर इसको ये टैग या फिर ये सर्टिफिकेट मिला है तो इससे इसको क्या फ़ायदा होगा, क्या बेनिफिट मिलेगा, या फिर इसको क्यों दिया गया है? तो सबसे पहली बात तो भाई ये देख लो कि ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट ये मैंने पढ़ाया था आपको पहले भी डेली आईएएस एग्जाम के डोज के, अ, वीडियो में मैंने पढ़ाया था। तो जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट है वो उस बीच को दिया जाता है जो बीच सबसे ज़्यादा साफ़ होता है, हाइजीनिक होता है, क्लीन होता है, वाटर साफ़ होता है, वहाँ का सेफ हेल्दी एनवायरनमेंट होता है, उसको ये ब्लू फ्लैग टैग हम लोग देते हैं, ठीक है, जिससे कि उसकी जो पहचान है कि हाँ वो उस जगह, इस पर्टिकुलर जगह का जो बीच है उसको जो है पूरा कंट्री जाने अच्छी तरीके से कि हाँ वहाँ पे कितनी साफ़ सफाई रहती है। ओके, तो अभी यहाँ पर पदुबिद्री बीच को ये टैग दिया गया है क्योंकि वहाँ पे काफ़ी अच्छी साफ़ सफाई देखी गई है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पेज पे। ये पेज नंबर कौन सा है अपना, नाइन है पेज नंबर, पॉलिटिक्स से रिलेटेड न्यूज़ है। पेज नंबर टेन पे यहाँ पर आते हैं। पेज नंबर टेन पे हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे ये वाली न्यूज़। इस वाली न्यूज़ में क्या बात करी गई है, जो सैनिटाइज़र्स हैं, सोप हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग आज के टाइम पे बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं और कुछ कुछ तो ऐसे लोग हैं जो कि कुछ हद से ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, कि बार बार लगाना। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो सैनिटाइज़र सोप हैं ये डैमेज भी कर सकते हैं। ये एक्सपर्ट्स के द्वारा बताया गया कि अगर आप ज़्यादा मात्रा में आप कुछ ज़्यादा ओवर ही उसको इस्तेमाल करोगे, अगर आप अपने हिसाब से इस्तेमाल कर रहे हो, खाना खाने से पहले इस्तेमाल कर लिया, फिर कहीं बाहर से आए उसका इस्तेमाल कर लिया, आप घर में ही बैठे बैठे उसे लगाए पड़े हो बार बार, तो वो आपको डैमेज भी पहुंचा सकता है, आपको उससे खतरा भी हो सकता है। वो क्या कर सकता है, जो भी आपके एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होंगे, जो भी आपके बैक्टीरिया, फंजाई, ये सारी चीज़ें होंगी, उसको और ज़्यादा बुरा बना देता है, ठीक है, उसको और ज़्यादा ख़तरनाक बना देता है। तो अगर वो और ज़्यादा ख़तरनाक बन जाएगा तो आप इन्फेक्शन से लड़ने में काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि असमर्थ रहोगे और बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम्स पड़ेंगी इन्फेक्शन से लड़ने के लिए, ठीक है, अगर यहाँ पे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को बुरा बना दिया तो, ठीक है। तो अगर आप ज़्यादा सैनिटाइज़र, सोप्स वगैरह बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल कर रहे हो, एक मात्रा होती है कि हाँ भाई बाहर से आए अंदर हमने इस्तेमाल कर लिया, ओके, खाना खाने से पहले इस्तेमाल कर लिया, उसके बाद इस्तेमाल कर लिया, तो फिर अगर आप घर में बैठे हो, ठीक है, सुबह से घर में बैठे हो, कहीं गए नहीं हो, कुछ आपने ऐसा छुआ नहीं है, या फिर आपको पता है कि हाँ मैंने ऐसा कुछ यहाँ पर टच वगैरह नहीं करा है, किसी से मिला नहीं हूँ, तो आप ऐसे ही लगाए पड़े हो फालतू में, तो यहाँ पर ये एक बुरा भी हो सकता है आपके लिए, ओके, क्योंकि क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा कि कुछ भी चीज़ हो, चाहे वो एक्सरसाइज हो, चाहे वो कुछ भी हो, अगर आप ज़्यादा मात्रा में करोगे या फिर ज़्यादा मात्रा में इंटेक करोगे कोई भी चीज़, तो वो नुकसान भी पहुंचाएगी, चाहे वो कितनी ही अच्छी चीज़ हो, ठीक है। तो यहाँ पे इसी वजह से कहा जाता है बी इन लिमिट। तो जो भी चीज़ करो वो लिमिट्स में करो, बियॉन्ड द लिमिट्स करो, लेकिन उस लिमिट से बाहर मत करो। लिमिट से बाहर करोगे तो ऑब्वियस सी बात है उससे नुकसान होगा ही होगा, ओके। फिर उसके बाद आते हैं हम लोग next page, next page sorry next article पे आते हैं। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, स्कूल जो क्लोज़ हुए हैं, काफ़ी लंबे समय से स्कूल्स बंद पड़े हैं, ठीक है, कितना टाइम हो गया आज से, आ, ये टाइम पहली बार ही होगा कि हाँ बच्चों की इतनी लंबी छुट्टी पड़ी है, आज से पहले पता नहीं कभी हुआ होगा या नहीं हुआ होगा। तो स्कूल जो है वो काफ़ी लंबे समय से बंद है, ठीक है, छः सात महीने हो गए ऑलमोस्ट बंद ही पड़े हैं स्कूल। तो ये जो इंडिया को एक आप कह सकते हो ये भी इंडिया को आने वाले टाइम में एक डैमेज पहुंचाएगा, ये भी इंडिया के आने वाले टाइम के लिए खतरा बन सकता है, ये डेंट लग सकता है इंडिया के में, इंडिया पूरे इंडिया को आने वाले टाइम में एक डेंट का काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि आज के टाइम पे बच्चे पढ़े नहीं, प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा लो हो चुकी, और वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट ने ये बोला है कि आने वाले टाइम में हमारी जो इनकम है, इंडिया की इनकम है वो डाउन हो सकती है, क्योंकि आज के टाइम पे स्कूल्स वगैरह वो बंद पड़े हैं। फ्यूचर अर्निंग्स की बात हो रही है एग्जैक्टली मैं बात करें तो ओके, तो जो ये एक्सटेंड हो रहा है क्लोजर ऑफ द स्कूल्स, यानी कि जो स्कूल्स बंद ही पड़े जा रहे हैं, बंद होते जा रहे हैं, और आप देखोगे आज छः सात छः सात महीने हो चुके हैं स्कूल्स बंद पड़े हैं, ओके, कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से। तो यहाँ पर ये क्या कर सकता है, इंडिया को एक डेंट पहुँचा सकता है उसकी फ्यूचर अर्निंग्स के ऊपर, यानी कि आने वाले टाइम में जो ये फ्यूचर अर्निंग्स होंगी उसके ऊपर यहाँ पे एक खतरा हो सकता है। ओके, का कितने अर्निंग्स तक का यहाँ पर कितना, यानी कि अंदाज़ा कितने रुपए तक का यहाँ पर डेंट लग सकता है। तो आप यहाँ पर देखोगे 420 बिलियन डॉलर से लेकर 600 बिलियन डॉलर तक यहाँ पर बोला जा रहा है नुकसान हो सकता है इंडिया को आने वाले टाइम में। ओके, तो उसी के ऊपर यहाँ पे बात है कि हाँ वो बच्चे हैं तो फिर बच्चे आज के टाइम पे पढ़ेंगे और फिर फ्यूचर में वही अच्छा करेंगे। तो आज के टाइम पे यहाँ पर एजुकेशन डाउन चली गई है, चाहे वो कोई सा भी आप कह लो कोई सा भी सेक्टर हो, चाहे वो हायर हमारी हायर एजुकेशन हो, चाहे वो लोअर एजुकेशन हो, चाहे बच्चा ग्रेजुएशन में हो, चाहे पीएचडी में हो, सभी बंद पड़ा है, है ना। तो फिर क्या होगा आने वाले टाइम में, क्या हो सकता है कि यही चीज़ आने वाले टाइम में हमारे लिए इनकम जनरेट कर सकते थे, लेकिन आज के टाइम पे एक, एक दो साल पीछे चले गए हैं। बहुत से लोग होंगे जो एक दो साल पीछे चले जाएंगे अपने स्टडीज़ में, तो फिर क्या होगा आने वाले टाइम में जो है इनकम का लॉस हो सकता है इंडिया को, या फिर इनकम के ऊपर डेंट लग सकता है इंडिया को। ओके, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात करी गई है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल ये भी दिखेगा आपको, ये किस चीज़ के बारे में आर्टिकल है। यहाँ पर ये आर्टिकल आर्टिकल 15 को लेकर है, आरटीआई एक्ट, ठीक है, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट को लेकर है। तो क्रिपल्ड बाय ह्यूज बैकलॉग। अब यहाँ पर क्या बात करी जा रही है बेसिकली कि जो केसेस हैं, जैसे कि कोर्ट में केसेस जाते हैं, कोविड के केसेस मत समझना, कोर्ट में जो केसेस जाते हैं वो बहुत ज़्यादा पेंडिंग पड़े हुए हैं आज के टाइम पे। तो फिर क्या है यार, उसको भी तो सॉल्व करना चाहिए। उसी के ऊपर ये आर्टिकल है, एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट का नाम यहाँ पर आप देखोगे सतर्क नागरिक संगठन, सतर्क नागरिक संगठन। तो ND centre for equity studies to mark the anniversary on Monday found that, यहाँ पर मंडे को ये सारी चीज़ें करी गई और देखा गया कि जो महाराष्ट्र है वहाँ पे highest number of pending appeals हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा अपील महाराष्ट्र में है विद ओवर 59,000 केसेस। उसके बाद उत्तर प्रदेश में 47,923। तो यहाँ सब देखा गया है सबसे ज़्यादा केसेस पेंडिंग दिखाई दे रहे हैं। तो ये केसेस पेंडिंग है और पेंडिंग अगर केसेस हैं तो क्या होगा, जो अपराधी होगा उसकी कोई सज़ा नहीं मिल रही है अभी, ठीक है, पेंडिंग पड़े हैं केस तो क्या कैसे सज़ा मिल जाएगी किसी ऑफेंडर को। ओके, तो जो ये बोला जा रहा है non imposition of penalties in deserving cases by a commission sends a signal to the public authorities that violating the law will not invite any serious consequences. Okay, तो क्या कर रहा है यहाँ पर, अगर ये सारी चीज़ें हो रही हैं तो फिर एक तरीके से जो ये पेनल्टीज़ वगैरह लागू नहीं हो पा रही हैं क्योंकि केसेस जो है वो पेंडिंग पड़े हुए हैं। अगर केस की जो सुनवाई होगी उसके बाद ही तो यहाँ पे कुछ पेनल्टी वगैरह लागू कर पाएंगे। तो अब यहाँ पे पेनल्टीज़ वगैरह लागू नहीं कर पा रहे हैं तो क्या हो रहा है बेसिकली जो आप कह सकते हो एक दूसरे लॉ का क्या हो रहा है, वॉयलेशन हो रहा है, तो उसी के रिगार्डिंग बात करी जा रही है। ओके, तो फिर जो हमारा आरटीआई लॉ है, आरटीआई लॉ है एक उसका बेसिक फ्रेमवर्क को डिस्ट्रॉय करता है। ये सारी चीज़ें जो ये पेंडिंग केसेस हैं हमारे एक आरटीआई फ्रेमवर्क को डिस्ट्रॉय करता है, ये सारी बातें यहाँ पर बोली गई हैं। ओके, उसके बाद आगे बढ़ते हैं और आगे एक छोटा सा आर्टिकल और है वर्ल्ड पेज के ऊपर। वर्ल्ड पेज पे हमारा ये वाला आर्टिकल है, ये किस चीज़ के बारे में है, चाइना जो है ग्रांट कर रहा है 90 मिलियन डॉलर श्रीलंका को। क्यों? ताकि श्रीलंका अपने medical care, education, water supplies को अच्छा कर सके, इस वजह से चाइना जो है इतने रुपए का लोन दे रहा है, आप कह सकते हो। ओके, ठीक है, तो चाइना वैसे भी काफ़ी ज़्यादा लोगों को पैसा दे दे के फंसा लेता है, जैसे भी आपको पता होगा लोन ट्रैप में कर लेता है, ठीक है, डेट ट्रैप भी कहते हैं कि लोन दे दे के जो है इतना ज़्यादा लोन दे देता है कि जो दूसरी कंट्री होती है वो चुका नहीं पाती, फिर उसे फंसा लेता है उसके अंदर और जो चाहे मर्जी फिर वो काम करवाने लगता है। तो इस तरीके से इसकी जो ये नीति है वो बहुत पहले से आ रही है। ओके, चलती हुई अब आते हैं आप लोग, आप और हम दोनों मिलकर आते हैं एडिटोरियल के ऊपर। पेज नंबर सिक्स पे एडिटोरियल देखेंगे। सबसे पहला एडिटोरियल आपको लोगों को ये दिखेगा पेंडेमिक से रिलेटेड, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड एडिटोरियल है। अभी मैं बताऊंगा क्या है, और उसके बाद नीचे वाला एडिटोरियल भी कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है। तो इन दोनों को सबसे पहले हम लोग साथ में डिस्कस कर लेते हैं। Pandemic and the collective consciousness. तो जो COVID nineteen, unlike the Spanish flu, COVID nineteen से पहले के टाइम पे बहुत सारे ऐसे वायरसेस आके जा चुके हैं, बहुत सारे ऐसे खतरनाक खतरनाक वायरसेस आ चुके हैं जिन्होंने बहुत बुरी तरह से कमर तोड़ चुके थे कंट्रीज़ की, वर्ल्ड की, ठीक है, बहुत लोगों की डेथ हुई उन वायरसेस से। तो ऐसा ही हमारा कोविड नाइन्टीन है, लेकिन कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट इतना इंसानों पे नहीं दिख रहा जैसे पहले वाले वायरस के जैसे पहले वाले वायरसेस थे वो काफ़ी ज़्यादा उनसे नुकसान होता था लोगों को, लेकिन इससे लोगों को इतना नुकसान नहीं हुआ जितना इकोनॉमी और पॉलिटिकल इम्पैक्ट पड़ा है। इकोनॉमिक इम्पैक्ट तो इतना ज़्यादा पड़ा है कि आज के टाइम पे इंडिया की बहुत बुरी सिचुएशन हो चुकी है इकोनॉमी को लेकर। अर्थव्यवस्था जो है वो पूरी डगमगा चुकी है इंडिया की, जिसको संभलने में अभी काफ़ी टाइम भी लगेगा। तो जो इम्पैक्ट है इस पेंडेमिक का, ये बोला जा रहा है इस पेंडेमिक का इम्पैक्ट इतना लोगों के ऊपर नहीं पड़ा है। और यहाँ पर जो नंबर्स वगैरह हैं, जो अभी यहाँ पर आप डेथ के नंबर्स वगैरह देखोगे, ये भी अभी एब्सोल्यूट नहीं है, करेक्टली नहीं बताए गए हैं, ठीक है। तो लेकिन अभी यहाँ पर हम लोग देखें तो इस कोविड नाइन्टीन का जो इम्पैक्ट है वो इकोनॉमी के ऊपर, अर्थव्यवस्था के ऊपर, चाहे वो इंडिया की हो, चाहे वो किसी बाहर की कंट्री की हो, चाहे वो यूएसए की क्यों ना हो, ठीक है, अमेरिका की क्यों ना हो, सभी की इकोनॉमी के ऊपर बहुत ज़्यादा डाउन यहाँ पे पहुँचा दिया है।
इस कोविड नाइन्टीन ने। और कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ यहाँ पर अमेरिका से रिलेटेड बात करी गई है, लेकिन जो ये उससे पहले यहाँ पर जो हमने ये चीज़ें स्किप करी हैं, क्यों स्किप करी हैं? क्योंकि यहाँ पर जो हमारे पास्ट टाइम में हिस्ट्री में जो वायरसेस आके जा चुके हैं उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। ये थोड़े कम वायरसेस हैं, एक दो के नाम लिए गए हैं, लेकिन मैं आपको सारे के सारे डिटेल बताना चाहता हूँ क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, चाहे वो आप U P S C twenty twenty one के लिए प्रीलिम्स या मेन्स दो या फिर अब की बार का मेन्स दो, तो उसके लिए जो है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो यहाँ पे मैंने कुछ पिक्चर शेयर करी हैं, शायद ये सात आठ हैं, सात आठ पिक्चर्स हैं या फिर नौ भी हो सकती हैं। तो यहाँ पर स्टार्टिंग से सबसे पहला जो वायरस आया था वो प्लेग आया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसने कितना नुकसान पहुँचाया ये चीज़ें भी आप लोगों को दिख जाएंगी। ओके, कितना नुकसान यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पर ये दिखेगा, 50 मिलियन पीपल की यहाँ पे डेथ हुई, 30 मिलियन से लेके 50 मिलियन तक पीपल की डेथ हुई। ये जो प्लेग वायरस था इसे हम लोग ये जो हुआ करता था ये, ये येर्सिनिया पेस्टिस के द्वारा हुआ करता था। ओके, उसके बाद जो ब्लैक डेथ आया, एक ब्लैक डेथ भी बीमारी आई, ये भी बहुत ज़्यादा खतरनाक थी, 25 मिलियन तक पीपल की डेथ हुई। स्मॉल पॉक्स आया, 15 से लेकर 17 सेंचुरी के टाइम पे जो है स्मॉल पॉक्स आया, और स्मॉल पॉक्स ने भी काफ़ी ज़्यादा जो है तबाही मचा रखी थी। कॉलरा आया, कॉलरा अभी काफ़ी समय पहले तक देखा जाता था, हालांकि आजकल भी कभी कभार देखा जाता है, लेकिन बहुत कम देखा जाता है। कॉलरा 1817 से लेके 1823 के टाइम पीरियड में आया, और इसने कितने लोगों की यहाँ पे जो है, कितने लोगों को, कितने लोगों को यहाँ पर आप कह सकते हो कि डेथ हुई है इस को, इस कॉलरा की वजह से। और भी यहाँ पर काफ़ी सारी सिचुएशन देखने को मिलती हैं इस वायरस की वजह से। ओके, फिर उसके बाद स्पेनिश फ्लू आया, जिसकी हमारे चर्चा ज़्यादा हुई है आर्टिकल के अंदर, जिसे हम लोग H one N one virus भी कहते हैं। 1918 से लेकर 1990 के बीच में इसका टाइम पीरियड था। 500 मिलियन पीपल को इसने इन्फेक्ट किया था। 500 मिलियन पीपल जो है इन्फेक्ट थे, 50 मिलियन पीपल की यहाँ पे डेथ हो चुकी थी। ये याद रखना, सबसे ज़्यादा लार्ज क्या कह सकते हो, बहुत ज़्यादा एकदम हाईएस्ट नंबर है अभी तक का। उसके बाद Hong Kong flu H three N two virus आया, इसने भी बहुत बुरी तरह से यहाँ पर आप देखोगे तबाही मचाई है। सारे वायरस, एच I V AIDS आया, एच I V AIDS आज के टाइम पे भी चल रहा है। यहाँ पर देखोगे 1981 से स्टार्ट हुआ था, आज प्रेजेंट के टाइम पे भी एड्स वगैरह देखा जाता है, तो ये भी एक बीमारी है। उसके बाद सार्स क्या आया, SARS severe acute respiratory syndrome, जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम को हमारे अटैक करता है डायरेक्टली। तो फिर ये 2002 से लेकर 2003 एक ही साल टिका, एक ही साल में इसने ज़्यादा इतना नुकसान नहीं करा। स्वाइन फ्लू आया, स्वाइन फ्लू के बारे में भी आपने सुना होगा, स्वाइन फ्लू 2009-10 के बीच में था और इसने भी बहुत ज़्यादा तबाही मचाई हुई थी। इबोला आया, इबोला 2014 से 16 के बीच में, तो इसने भी आप देखोगे काफ़ी लोगों की जान ली। इसने ऑलमोस्ट जो है ग्यारह सौ, ग्यारह हज़ार तीन सौ पच्चीस से लेकर अट्ठाईस हज़ार छः सौ पीपल तक की यहाँ पे जान ली। फिर अब यहाँ पे COVID nineteen corona virus, corona virus 2019 में यानी कि पिछले साल लास्ट मंथ के में आ, आ गया था। फिर उसके बाद 2020 में अभी तक यहाँ पर चल ही रहा है कोविड नाइन्टीन, और इसने भी अभी तक काफ़ी ज़्यादा ये जो डेथ है ये बहुत कम नंबर बता रहा है, क्योंकि ये आर्टिकल मैंने पहले आप लोगों को पढ़ाया था। मैं बताऊँ मैंने कब पढ़ाया था, मैंने पढ़ाया था ये आर्टिकल आप लोगों को जून में, जून में पढ़ाया था। तो तब यहाँ पे डेथ इतनी थी ट्वेंटी फोर थाउजेंड के आसपास। आज तो डेथ्स बहुत हो चुकी हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पर ये आर्टिकल है। ओके, तो यहाँ पर इस आर्टिकल में सारे वायरसेस के बारे में बताया गया था। इसके बारे में याद रखना, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है पेंडेमिक्स ऑफ द वर्ल्ड के नाम से, क्योंकि ये क्वेश्चन जो मैंने लिया था ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया था उस समय। पेंडेमिक्स ऑफ द वर्ल्ड के बारे में पूछा जा सकता है। ओके, तो इन सारे पेंडेमिक्स को याद रखना। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा ये है। अब यहाँ पर ये आर्टिकल जो हाईलाइट कर रखा है इसे आप पढ़ सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा बेसिकली है क्या ये आर्टिकल। जो भी वैक्सीन, ये कोविड नाइन्टीन की बेसिकली बात हो रही है कि जो कोरोना वायरस की वैक्सीन आएगी वो सभी के लिए, जो है सभी के लिए लागू होनी चाहिए, सभी के लिए होनी चाहिए, ना कि अमीर गरीब को अलग अलग डिस्टिंग्विश, उनके बीच में भेदभाव नहीं होना चाहिए, सभी के लिए लागू करनी चाहिए। ओके, तो जो भी मेडिसिन आए, जो भी थेरोपेटिक्स, जो भी मेडिसिन आए या फिर जो भी वैक्सीन आए, ये पुअर के लिए भी आनी चाहिए और रिचर सेक्शन के लिए भी आनी चाहिए एज वेल। ओके, उसके बाद यहाँ पे बात करें, वही चीज़ बोली गई। अब यहाँ आगे अगर हम बात करें measures with huge cost, we have exercise whatever tried effective method, यानी कि हम लोग तो कोशिश कर ही रहे हैं यार, जो भी हमसे हो सकता है वो हम पूरी जान लगा रहे हैं, पूरा रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट लगा पड़ा है, हर एक बंदा, हर एक बायोलॉजिस्ट कोई भी है वो लगा पड़ा है कि भाई जल्द से जल्द इसका सॉल्यूशन निकाला जाए, लेकिन अभी तक कोई इसका सॉल्यूशन नहीं आ रहा है। तो फिलहाल हम लोग अभी क्या क्या ह्यूज कॉस्ट लगता है हमारा किस चीज़ में, जैसे क्वारंटीन, लॉकडाउन, हाइजीन, इन सोशल डिस्टेंसिंग, ये सारी चीज़ें हम लगा रहे हैं अभी, इन सारी चीज़ों को एप्लीकेबल कर रहे हैं अपनी लाइफ में ताकि हम इस कोविड नाइन्टीन से बचे रहें। तो फिर इन चीज़ों में ज़्यादातर हमारा ह्यूज कॉस्ट भी लग रहा है। ओके, और लॉकडाउन की वजह से तो आप समझ ही सकते हो क्या हाल हुआ है लोगों का। उसके बाद अगर ये जो एंड द कॉस्ट राइज, अगर ये जो कॉस्ट वगैरह बढ़ रही है तो फिर और ज़्यादा यहाँ पर इकोनॉमी वगैरह हम लोगों की इकोनॉमी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बुरा असर पड़ रहा है, लोगों के ऊपर बुरा असर पड़ रहा है, लोग भूखे मर रहे हैं, ऐसी सिचुएशन आ रही है। और ऐसी सिचुएशन हमने लॉकडाउन के टाइम पे देखा, जब लॉकडाउन लागू हुआ तो काफ़ी बुरी बुरी हमने सिचुएशन भी देखी है। तो जो वैक्सीन है वो सभी के लिए, एक, एक, एक पीपल के लिए नहीं आनी चाहिए, वो पूरे पूरे ग्लोबल के लिए आनी चाहिए, ग्लोबल कॉमन गुड होना चाहिए, यानी कि पूरे सभी के लिए होना चाहिए, पूरे आप कह सकते हो पूरे वर्ल्ड के लिए वो वैक्सीन होनी चाहिए। ओके, उसके बाद यहाँ पर आज के टाइम पे बात करें तो तीन वैक्सीन हमारी फेज ट्रायल में चल रही हैं, वो सॉरी तीन वैक्सीन, तीन वैक्सीन है जो कि फेज़ थ्री ट्रायल में चल रही हैं। ओके, फेज़ थ्री ट्रायल के बाद वो फेज़ फोर ट्रायल में जाएंगी, देन उसके बाद वो सारी चीज़ें एप्लीकेबल होने के बाद वो मैन्युफैक्चरिंग में आएंगी। ओके, तो वो तीन वैक्सीन कौन कौन सी हैं जो कि फेज़ थ्री क्लिनिकल ट्रायल में चल रही है, मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है, चलो याद कर लेते हैं। कोविशील्ड, कोविशील्ड, और दूसरी हमारी है कोवैक्सीन। ओके, तीसरी है हमारी जाइकोव डी, जाइकोव डी। ओके, ये हमारी तीनों वैक्सीन्स हैं।
जो कि अभी फेज़ थ्री ट्रायल में चल रही हैं। होप करो कि ये वैक्सीन जो है सक्सेसफुल हो और आने वाले टाइम में जल्द से जल्द इनकी मैन्युफैक्चरिंग हो, फिर उसके बाद जो है सभी लोगों को ये इंजेक्ट करी जाए, जिससे कि यहाँ पर क्या हो कि लोग जो है यहाँ पर बच सकें और जो है अपनी वापस चीज़ें जो हैं वापस अपनी पटरी पे आ सकें। ओके, अब यहाँ पर बात करी जाए तो एक इफेक्टिव वैक्सीन कौन सी है? What an effective vaccine is being more cost effective than medicine, vaccine provide a method of prevention. यानी कि जो मेडिसिन है, हमारी दवाइयाँ हैं, दवाइयाँ से ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव होनी चाहिए इस वैक्सीन को, ठीक है। ज़्यादा क्या होना चाहिए, मोर कॉस्ट इफेक्टिव होनी चाहिए मेडिसिन से, ठीक है। और मेडिसिन से ज़्यादा अच्छे काम करने, जो ऑब्वियस ही बात है वैक्सीन जो है वो मेडिसिन से ज़्यादा अच्छा ही काम करेगी। उसके बाद आ, क्या काम होना चाहिए वैक्सीन का, जो ये सभी को पता है, इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करे। इन दी फर्स्ट प्लेस इसका काम वैक्सीन का यही हो कि वो प्रोटेक्शन से, वो प्रोटेक्शन दे हम लोगों को अगेंस्ट द इन्फेक्शन। उसके बाद जो चेन्स है उसको डिसरप्ट कर सके, जो ट्रांसमिशन का चेन है, यानी कि एक बंदे से दो दूसरे बंदे में फैल रहा है, वो चेन को वहीं पे ब्रेक डाउन कर सके, जिससे कि ये ख़त्म हो जाए वायरस जहाँ पैदा हो रहा है वहीं पे ही ख़त्म हो जाए। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो है इस तरीके से हमारे वैक्सीन जो आएगी, ये बोला जा रहा है कि इफेक्टिव वैक्सीन वही होगी जो कि ट्रांसमिशन को रोक सके, और उसके बाद एक इफेक्टिव वैक्सीन हो जो कि हर कोई अफोर्ड कर सके, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, वो सब अमीर तो खैर कर ही लेगा अफोर्ड, लेकिन गरीब भी यहाँ पे अफोर्ड कर सके। उसके बाद लास्ट में हम लोगों के यहाँ पर एक चीज़ बोली गई, यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि टेंशन ये है कि भाई post COVID nineteen, COVID nineteen का अभी यहाँ पर जो वैक्सीन्स वगैरह हैं, post COVID nineteen world look like a rich section that is protected locking out the vast potential infectious populations of the poor countries, और it will be one the share the therapeutics on the vaccines with the poor. ये की है कि यार वही बिल्कुल बात की यहाँ पर अगर वैक्सीन आ जाती है तो देखा जाएगा ये किसे मिलती है, रिचर सेक्शन वाले पीपल को मिलती है या फिर पुअर सेक्शन वाले पीपल को मिलती है, ये देखने की बात है आने वाले टाइम पर। उसके बाद यहाँ पे जो हिस्ट्री है हमारे पास्ट में इतने सारे वायरसेस आए जो कि हमने अभी देखे, ठीक है, काफ़ी सारे वायरस के बारे में हमने पढ़ा। तो यहाँ पे ये सारे वायरस ये बताते हैं कि पूरे ग्लोबली ऐसे हमारे स्मॉल पॉक्स था, स्मॉल पॉक्स के लिए हमने क्या करा, पूरा ग्लोबली एक एफर्ट लगाया और जो वैक्सीन थी वो पूरे दुनिया में प्रोवाइड कराई गई थी। तो ऐसे ही हम लोगों को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के लिए भी करना है। ओके, तो यहाँ पे काफ़ी सारे नोबल लॉरेट्स हैं, काफ़ी सारे नोबल लॉरेट्स, ग्लोबल पर्सनैलिटीज़ जिन्होंने साइन किया, अपील किया किया कि भाई जो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है वो एक ग्लोबल कॉमन गुड को डिक्लेयर कर देनी चाहिए, यानी कि वो सभी नागरिक के लिए, चाहे वो पूरे दुनिया में कोई भी हो, सभी के लिए एक कॉमन गुड है, ठीक है, ऐसा यहाँ पे कर देना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने मिलकर इसको साइन किया हुआ है। और हम लोग का यहाँ पे ज़्यादातर जोर है, जोर लगाना यही है कि जो countries of the world to unite to pass a resolution of the United Nation, United Nation की जो कंट्रीज़ हैं वो सब क्या करें, एक रिजोल्यूशन पास करें यूनाइटेड नेशन में, ताकि जो नोवल कोरोना वायरस वैक्सीन है, अगर वैक्सीन आती है तो वो जो है विदाउट एनी कमर्शियल ओनरशिप, यानी कि अगर कोई पेटेंट राइट्स वगैरह उस पर हो जाता है, ठीक है, तो फिर वो वहाँ पे, वहाँ पे क्या हो सकता है कि जो वैक्सीन्स के दाम वगैरह है वो ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो फिर क्या होना चाहिए, यहाँ पे कोई कमर्शियल ओनरशिप नहीं होनी चाहिए, ठीक है, कमर्शियल ओनरशिप ना हो और जो वैक्सीन्स है वो सभी को अवेलेबल करी जाए। ओके, उसी के बारे में हमारा ये आर्टिकल है।
नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये दिखेगा, ये किस चीज़ के बारे में है? ये आरबीआई ने अभी अपनी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में तीन लोगों को अपॉइंट किया, तीन मेंबर्स को अपॉइंट किया, ठीक है। तो उसी के रिगार्डिंग बात है कि जो आरबीआई के बारे में यहाँ पर पूरा का पूरा बताया है कि रिवर्स, यार रिवर्स कह रहा हूँ, मेरे को कुछ और याद आ गया, RBI reserve bank of India, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये अपने मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के थ्रू यहाँ पर ये बताया कि जो रेपो रेट है, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट, ये बोल रहा था मैं पहले, रेपो रेट है और जो रिवर्स रेपो रेट है वो सब अनचेंज रहेगा, कोई इसके अंदर चेंज वगैरह नहीं होगा। इस पूरे आर्टिकल में यही इन्हीं के ऊपर बात करी गई है। अब यहाँ पर हम लोग कुछ चीज़ें पढ़ेंगे अलग से, मतलब इसी आर्टिकल से रिलेटेड होगा। वो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या है यार, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर ये देखोगे, जनरल स्टडीज़ पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एक कमेटी है जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा बनाई जाती है, गवर्नर ऑफ आरबीआई भी उसके अंदर होते हैं। और ये कमेटी, इस कमेटी का एक ज़्यादातर मेन काम ये है कि जो इंटरेस्ट रेट है उसको देखना, ठीक है, इंटरेस्ट रेट जो ब्याज वाला काम होता है उसको देखना, और ये जो रेट है उसको कम ज़्यादा करने का काम इस कमेटी का होता है। और इंटरेस्ट रेट हम लोग रेपो रेट भी होता है और रिवर्स रेपो रेट होता है, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। उससे पहले यहाँ पर एक चीज़ और देख लेते हैं यहाँ पर कि जो एमपीसी है ये, ये बनाई गई है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाई गई है under the Reserve Bank of India Act 1934 के अंदर में। और बाकी सारे यहाँ पर आप लोग इसके ऑब्जेक्टिव्स देख सकते हो कि ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं, बिजनेस साइकिल को स्टेबलाइज करना, एक रीजनेबल प्राइस बना के रखना, इकोनॉमिक ग्रोथ को और बढ़ाना, एक्सचेंज रेट के ऊपर यहाँ पे उसको स्टेबिलिटी मेंटेन करके रखना, जो भी हमारा फॉरेन एक्सचेंज रेट होता है। ओके, अब यहाँ पे जो एमपीसी है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, ये पिक्चर बहुत बढ़िया पिक्चर है। यहाँ पर आप लोग देखोगे इसमें छः लोग हैं। अभी कौन-कौन से नए लोगों को अपॉइंट करा गया है मैंने अभी आपको पहले ही बताया, ये आर्टिकल हम तीन बार ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जो कि डेली व्यूअर होंगे उन्हें पता होगा कि जो ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है इसमें तीन लोगों को, नए तीन लोगों को अपॉइंट करा गया है। वो कौन-कौन है? आशिमा गोयल और यहाँ पे जयंत वर्मा और यहाँ पे तीसरे हैं शशांक भिड़े। और इन ये तीन भी पर्सनैलिटी भी जो है उसके अंदर ही हैं, उस कमेटी के अंदर की। कौन है? शक्तिकांता दास जो कि आरबीआई के गवर्नर हैं, और मृदुल सागर और माइकल पत्रा। तो फिर यहाँ पर ये छः के छः पर्सनालिटीज़ हैं जो कि इस कमेटी के अंदर में है। और इस कम, ये कमेटी जो है डिसाइड करती है, क्या डिसाइड करेगी, रेपो रेट अपना क्या रखना है, ठीक है। हालांकि आज के टाइम का जो रेपो रेट चल रहा है वो आप देखोगे फोर परसेंट है रेपो रेट, और रिवर्स रेपो रेट अपना आज के टाइम का कितना है, three point three percent, three point three five percent है। और यहाँ पे स्टांस भी वो है बिल्कुल अनचेंज रखा है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ों को देखना था, इन सारी चीज़ों को देखते हुए इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने, क्योंकि इसका काम ही यह है इंटरेस्ट रेट को देखभाल करना, इंटरेस्ट रेट को एक, एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट को लागू करना, तो यहाँ पे ये बोला कि इंटरेस्ट रेट अब की बार अनचेंज रहेगा, यानी कि जो चार परसेंट चलता हुआ आ रहा था वही रहेगा सेम। अब गाइज यहाँ पर ये रेपो रेट क्या होता है, चलो यहाँ पर मैं आपको यहाँ पे काफ़ी सारी जगह है यहाँ पे समझाता हूँ, ठीक हो। रेपो रेट क्या होता है, जब commercial bank, commercial bank sorry सेंट्रल बैंक यानी कि आरबीआई हमारा, जब reserve bank of India loan देता है किसे, कमर्शियल बैंक को, जो भी हमारे पीआई, जो भी हमारा बाकी सारे बैंक हो गए, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, ये सारे बैंक हो गए, कमर्शियल बैंक्स है, जब आरबीआई लोन देता है कमर्शियल बैंक्स को तो वो एक रेट पे, एक इंटरेस्ट रेट पे तो देगा, यानी कि जब लोन देगा तो उससे ब्याज भी तो लेगा, तो उस जो ब्याज का रेट होता है उसे हम लोग कहते हैं रेपो रेट। ओके, उसके बाद जो रिवर्स रेपो रेट होता है इसमें रिवर्स कहा जाता है, यानी कि जब कमर्शियल बैंक्स के पास एक्स्ट्रा सरप्लस हो जाता है, एक्स्ट्रा मनी आ जाता है कमर्शियल बैंक्स के पास, तो वो क्या करता है, आरबीआई को दे देता है पैसा, और आरबीआई जो है वो उसके ऊपर ब्याज दे देता है। ठीक है, क्या होता है, और जब यहाँ पे ब्याज देगा तो ये क्या हो गया, रिवर्स रेपो रेट। ओके, तो यहाँ पर ये सिस्टम है, बहुत ईजी सा सिस्टम है, आपको पता होना चाहिए। तो आपको समझ में आ गया होगा रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट। तो बेसिकली इस आर्टिकल में यही कहना है, जो आरबीआई ने अभी कमेटी बनाई, कमेटी ने ये तय करा कि जो आरबी रिवर्स रेपो रेट है और रेपो रेट है वो सब अनचेंज रहेगा, कोई यहाँ पे उसके अंदर चेंज वगैरह नहीं आएगा। नेक्स्ट, उसके बाद यहाँ पे आता है फूड फॉर पीस। अभी आप लोगों को पता है, ये भी आर्टिकल मैंने डिटेल में डिस्कस करा था परसों, किस चीज़ के बारे में नोबेल पीस प्राइज़ दिए गए हैं, सारे कैटेगरीज में मिल चुके हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर एक और नोबेल प्राइज़ दिया गया है, किसमें, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को नोबेल प्राइज़ दिया गया है। और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि ये जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है इसका क्या काम है और कितने बेहतरीन तरीके से इसने काम किया है। ओके, तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को नोबेल प्राइज़ 2020 का दिया गया है। क्यों? क्योंकि इसने अपनी पूरी जान लगा दी थी हंगर को कम कॉम्बैट करने में, जो भुखमरी है उसको कम करने में इसने जो है काफ़ी ज़्यादा काम किया और बहुत सारे लोगों को इसने खाना खिलाया पूरी दुनिया में। ठीक है, बहुत सारे लोग जो कि भूखे मरते हैं उनको खाना दिया। ओके, तो फिर क्या काम था इसका, जो हंगर है उससे कैसे कॉम्बैट करा जा सके। ठीक है, हंगर है, भूखमरी, भूख है, भूखमरी होती है काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है, तो उससे कैसे लड़ा जा सके, तो उसके लिए यहाँ पर हमारे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने काफ़ी अच्छा प्रोग्राम चलाया और लोगों तक खाना पहुँचाया, जिसके लिए यहाँ पर इसको नोबेल पीस प्राइज़ का अवार्ड दिया गया है। ओके, उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे जो हमारा वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है has received can help the humanitarian organization prepare for a decade ambition and help to meet the sustainable development goal. यानी कि जो हमारा वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है, डब्ल्यू एफ पी है, इसका एक मेन गोल क्या है, S D G, sustainable development goal को आप क्या कह सकते हो कि इसको अचीव करना। और आपको पता है हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कितने गोल्स हैं, सभी को पता होना चाहिए, क्योंकि ये भी मैंने आपको काफ़ी बार समझा रखा है। ओके, तो काफ़ी बार समझा रखा है, तो इसके बारे में भी हम लोग देखते हैं एक मिनट। यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हमारे सत्रह गोल हैं जो कि सभी कंट्री चाहती है इसको अचीव कर सके, यानी पॉवर्टी ना हो किसी भी कंट्री में, हंगर ना हो किसी भी कंट्री में, हेल्थ अच्छी हो लोगों की, क्वालिटी एजुकेशन मिले, जेंडर इक्वालिटी हो, क्लीन एंड वाटर सैनिटेशन हो, अफोर्डेबल क्लीन एनर्जी हो, तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है, जो कि हर कंट्री चाहती है मेरे पास ये सारी चीज़ें हो। ओके, तो इसके लिए यहाँ पे काम करती है और इसके लिए यहाँ पर इसको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला हुआ है।
उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर, इसे आप एक बार खुद भी रीड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं बता देता हूँ फिलहाल क्या है। न्यूज़पेपर आपके पास आता है, आप रीड करा करो यार। आप लोग मुझसे कहते हो कि ये डिटेल में नहीं समझाया, या आप, मैंने इतना बता दिया कि इस आर्टिकल की जड़ मैं आपको बता ही देता हूँ यहाँ पर, आप लोग एक बार जाके रीड करा करो। ओके, उसके बाद यहाँ पर आर्टिकल किस चीज़ के बारे में, फेक स्कीम्स को लेकर कि देखो जो गवर्नमेंट की स्कीम्स वगैरह हैं ये पहले आई थी, ठीक है, पहले गवर्नमेंट की काफ़ी सारी स्कीम आई थी, जैसे कि फ्री लैपटॉप वाली, free laptop scheme, PM scooty योजना, पीएम किसान ट्रैक्टर योजना, प्रधानमंत्री सोलर पैनल, पीएम कन्या आशीर्वाद योजना। तो ये जो स्कीम्स हैं ये पहले हमारी एग्जिस्ट करी थी, आज के टाइम पे ये, ये जो स्कीम्स हैं ये नहीं काम कर रही हैं। लेकिन फिर भी जो हमारा क्या होता है कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा फ्रॉड करते हैं और इन स्कीम्स का यूज़ करने के बाद इन स्कीम्स का फेक तरीके से, एक फेक तरीके से इस्तेमाल करते हैं। जो फ्रॉड फ्रॉडस्टर्स होते हैं, ठीक है, जो भी फ्रॉड करते हैं वो इन स्कीम का एक गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं। लोगों को कॉल वगैरह करके जो है पैसा वगैरह चार्ज करते हैं कि हम आपको ये देंगे, इस स्कीम के थ्रू ये देंगे, हम गवर्नमेंट से बोल रहे हैं, हम सरकार की तरफ से बोल रहे हैं, हम आपको ये देंगे, ये सारी चीज़ें देंगे। तो लोग क्या करते हैं, उन्हें पैसा दे देते हैं, ठीक है। तो जो कि एक स्कैम है बहुत बड़ा, और यहाँ पर ये एक फ्रॉड भी देखा जाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी हद तक देखा गया कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के बीच में, यानी कि लॉकडाउन लगा, फिर पैंडमिक आया, पैंडमिक तो चल ही रहा है, तो उसके बीच में हमने ये सारी जो फ्रॉड है ये काफ़ी हद तक देखा। तो उसी के बारे में बात हुआ, जो ये स्कीम है ये काफ़ी ज़्यादा बात करता है, जैसे कि कॉल करके लोग कहते हैं हम लोग आपको फेक एम्प्लॉयमेंट देंगे, लोन स्कीम्स आ जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसे इन्फॉर्म करते रहते हैं। और जब तक जब तक वो बंदा पैसा ना दे तब तक यहाँ पर उसको मनाते ही रहते हैं कि हाँ ये चीज़ें मिलेंगी आप लोगों को, ये चीज़ें मिलेंगी। तो अच्छे अच्छे जो हैं इसके अंदर स्कीम के अंदर फंस जाते हैं। ये भी बात करी गई है कि अच्छे अच्छे जो हैं इस अंदर इस स्कीम के अंदर फंस जाते हैं, चाहे वो कितना ही पढ़ा लिखा बंदा हो, चाहे यहाँ पर आप देखोगे लिटरेट कितना भी पीपल हो, अगर उसको अच्छी तरीके से वो मनाता है, कैसे कैसे समझाता है कि हाँ आपको इस इस स्कीम में ये चीज़ मिलेगी, आपको इस स्कीम में ये चीज़ें प्रोवाइड करेंगी, सरकार की तरफ से स्कीम है, ठीक है, तो फिर ये सारी चीज़ें हैं। तो ये इसकी तरह इसकी तरफ से काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड देखा गया, लोगों ने काफ़ी सारा अमाउंट जमा करा है, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड देखा गया है, तो उसी के बारे में बात करी गई है। अब यहाँ पे बात ये हो रही है कि हम लोग इस फ्रॉड को कैसे, इस प्रॉब्लम को कैसे हम लोग निपट सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें जो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो है, यहाँ पर जो भी गवर्नमेंट का इनिशिएटिव आता है वो सारा का सारा प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पे प्रेजेंट हो जाता है, ठीक है, सब कुछ वहाँ पे आपको मिल जाता है। लेकिन हम लोग एक स्टेप ये उठा सकते हैं कि टोल फ्री नंबर को हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जारी कर सकते हैं एक टोल फ्री नंबर को, ठीक है, कि अगर कोई भी गवर्नमेंट स्कीम होगी, ऐसा कुछ है आपके पास कॉल आ रही है, तो आप इस टोल फ्री नंबर पर कॉल करो और जाके इंक्वायरी कर सकते हो इसके बारे में कि हाँ ये कोई गवर्नमेंट स्कीम है या फिर कोई साइबर क्राइम है। ओके, उसके बाद सेकंड चीज़ है हम लोग क्या कर सकते हैं, सेकंड चीज़ में हम लोग जो भी सोशल मीडिया है, टेक्नोलॉजी कंपनीज़ हैं, जो भी यहाँ पर ये जो इस फेक स्कीम का काम चल रहा है, फेक स्कीम के थ्रू कॉल वगैरह कर, करी जा रही है, तो क्या कर सकती हैं सोशल मीडिया फिर टेक्नोलॉजी कंपनीज क्या कर सकती हैं, इन चीज़ों को ध्यान से देखें, इन चीज़ों की जाँच पड़ताल करने के बाद क्या कर सकती हैं, स्टेप उठा सकती हैं और वहीं पर इस चीज़ों को रोक सकती हैं। ओके, फेक स्कीम को वहीं से बंद कर सकती हैं।
उसके बाद यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है it will it would also help if there is one single website. यहाँ पर अगर हेल्पफुल ज़्यादा रहेगा, अगर आप गवर्नमेंट क्या करती है, एक सिंगल वेबसाइट प्रोवाइड कर दे और जितने भी इनिशिएटिव, जितनी भी स्कीम्स अगर गवर्नमेंट ला रही है वो उसके अंदर हम लोगों को उस, उस वेबसाइट के अंदर सारे के सारे नई स्कीम्स वगैरह जितनी भी वो सारी की सारी स्कीम्स वगैरह वो वहाँ पर हम लोगों को बता दे, सारी इन्फॉर्मेशन हमें वहाँ पर दे दे। तो फिर क्या होगा, जिससे कि हम लोग झांसे में नहीं फंसेंगे किसी के और वहाँ पर जाके चेक कर लेंगे कि, कि यहाँ पे क्या हुआ है। ओके, उसके बाद यहाँ पे एक कार्टून पिक्चर आप लोग देखोगे, कार्टून पिक्चर में क्या है कि जितने भी लोग हैं हाथरस केस से रिलेटेड चीज़ें हैं वो सब जो है छुपाते जा रहे हैं। हाथरस केस से रिलेटेड चीज़ें सारी की सारी यहाँ पर छुपाई दी जा रही हैं, सारे एविडेंस वगैरह उसके बारे में बात हो रही है। नेक्स्ट आर्टिकल, ये लास्ट आर्टिकल किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है, आर्मेनिया और अजरबैजान के बारे में। आर्मेनिया और अजरबैजान में काफ़ी ज़्यादा लड़ाई चल रही थी काफ़ी टाइम पहले से, आप लोगों ने देखा काफ़ी दिन हो गए आपस में लड़े जा रहे हैं ये लोग। तो यहाँ पे बोला जा रहा है एक सॉल्यूशन है। एक सॉल्यूशन क्या है कि हम लोग इन दोनों के बीच में एक पीस ट्रीटी को साइन करा दें, एक शांति का एग्रीमेंट साइन करा दें कि दोनों साइन करने के बाद शांति बनाए रखेंगे, ठीक है। और ये किस चीज़ के ऊपर बेस्ड है, इसे हम लोग कहते हैं एक मैड्रिड प्रिंसिपल। मैड्रिड प्रिंसिपल का रूल है जो कि पीस ट्रीटी साइन करा दें आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में, जिससे कि यह क्या होगा, ये लोग शांति बना के रखेंगे और कोई अपना फोर्स वगैरह का, कोई अपनी आर्मी मिलिट्री का इस्तेमाल नहीं करेगा ये, और अपनी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को अपने मेंटेन करके रखेगा। और जो क्या कह सकते हैं आप लोग, जो इन दोनों के बीच में दंगे दिख रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा तक रुक जाएंगे अगर हम लोग ये काम कर देते हैं। तो एक सॉल्यूशन नज़र आ रहा है। ओके, तो इसी के साथ हुआ हमारा आज का न्यूज़पेपर एनालिसिस कंप्लीट और हो गया है आज का न्यूज़पेपर बहुत ज़्यादा लंबा। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपके पास Video की नोटिफिकेशन डेली आती रहे। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.